आज का हमारा question है प्रसनावली 8.1 का 3 number question यदि sign a बराबर 3 बटा 4 हो तो cos a और 10 a का मान परिकलित किजिए तो यह question कह रहा है sign a बराबर 3 बटा 4 है तो cos a और 10 a का मान निका लिए तो कैसे निकालेंगे चलिए इसको बताते हैं हल लिखेंगे यह हल लिख लिए उसके बाद इसमें दिया है sign a बराबर 3 बटा 4 इसको भी यहाँ पर लिख लेते हैं sign a बराबर 3 बटा 4 और ग्यात करने के लिए कहा है cos a बराबर वाट 10 a बराबर वाट यानि यह दोनों का मान निकालने के लिए कहा रहा है तो इस question को बनाने के लिए यहां पे तिर्फुज बना भी सकते हैं नहीं भी बना सकते हैं नहीं भी बना सकते हैं क्योंकि यहां पे कौन A है तो इस कौन A में पूछ रहा है दुसरा कौन तो है नहीं जो confusion होगा ठीक है तो क्या करते हैं बना भी सकते हैं नहीं भी बना सकते हैं यहां पर हम बना ही लेते हैं थोड़ा के लिए यहां पर A B C इस तरह लिख लिखे हैं यह है यह इरा B- condition Nятиore अब यह जो दिया है इसको तोडते है क्यों कि हम जानते हैं Sin Theta b बड़ाए C होता है तो यहां Sin A बड़ावर हम लिख सकते हैं यह Ah H और इधार है 3 बटा 4 अब ये P के सामने का P का मान हो जाएगा और H के सामने का H का मान हो जाएगा यानि P बराबर 3 हो जाएगा और H बराबर 4 हो जाएगा ठीक है एक तीसरा भुजा B होता है जो मालूम नहीं है तो इसी के साहरे निकलेंगे यानि वाट है बी का मान निकलना होगा ठीक है अब यहां कौन ए है तो कौन ए के लिए इसमें लिखना तो पी बटा एच कौन ए यहां पे है इसका पी यानि सामने का भूजा बी सी है तो पी यहां पे तीन है तो बी सी का मान तीन हो जाएगा ठीक है और एच है तो कौन ए के यानि 90 २ सामने के भोजा कन होता है यानि होता है तो इस भोजा करें अक्ष हूं इस हम भोजा चान हो भी मुथ है। यही एक है एक यज्द ही है। है कि मान यहां पर चार ह Ti तो यहbour चार हो जाえ और नीचे जो बज रहा यहीं का ईकर लेंगे धिक का यहां पर हम लिखेंगे पाईथा गोरस प्रमे से इपाईथार ve मेलब लिखते हैं तो EU स्कॉयर बराबर लम को पी लिखते हैं तब पी पल्स अधार को B लिखते हैं तब B-A स्कॉार यह हो गया, अब H का Matter यहां पर है चार, तो चार का स्कॉार बराबर पी का स्कॉार इस तो तीन का स्कॉार, पल्स B का मान अदर के अनुआ निकालना है, तो यह b-A इए रहेगा अब यहां पर चार का स्कॉार करेंगे तो सुलना हो जाएगा और तीन का स्कॉार करेंगे तो नो हो जाएगा पॉलस इदर बीए स्कॉार है में आप क्या करेंगे इधर सुल्ला है ठीक है सुल्ला रहेगा इधर नौब्रावर के साइड पौलस में है तो इस साइड लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा और इधर सिर्फ बचेगा बीज इसक्वार यह घट कर हो जाएगा 7 और इदर B2 है यह से B2 हटाएंगे तो इदर ROOT आएगा तो 7 पर ROOT चड़ जाएगा और इदर सिर्फ B हो जाएगा तो इसलिए B2 का मान हो गया ROOT 7 अब 3 मालम चल गया अब 3 भूजा मालम चल गया यानि B2 का मालम चल गया ROOT 7 जब तीनों भूजा मालम चल गया तो कॉस ए और टैन ए कमान निकल जाएगा तो यहाँ पे लिखेंगे अब कॉस ए बराबर कॉस टीटा बराबर फर्मूला होता है बी बटा एच तो यहाँ पे बी कमान आगए है रूट साथ तो रूट साथ होगा अब बटा एच कमान यहाँ पे चार है तो चार हो जाएगा कॉस ए बराबर रूट साथ बटा चार यही एंसर हो जाएगा दूसरा है टैन ए कमान तथा टैन ए बराबर टैन शीटा बराबर फर्मूला होता है पी बटा बी यानि लम बटा आधार तो इसमें B कमान 3 है तो यहां पर 3 हो जाएगा बटा B, B कमान अभी आया है रूट 7 तो यह रूट 7 हो जाएगा तो यह 10 a बरिबर 3 मटा रूट 7 यह इंसर हो जाएगा तो इस तरह बनेगा तो दोस्तो ये कोश्टन आपको समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिलीज इसे सब्सक्राइब कर ले